हेलो फ्रेंड्स, तो आज रसोई में बनने जा रहा है poha ki recipe कि कैसे पोहा एकदम से खिला खिला बनता है। बहुत जगह इसे कांदा पोहा भी बोला जाता है और बहुत जगह पोहा भी। तो चलिए बनाते हैं पोहा की ये रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी पोहा लिया है। तो आप ये मार्केट में आपको पैकेट वाला भी मिल जाएगा और खुला भी मिलता है। तो यहाँ पर एक बाउल में मैंने एक कटोरी पोहा ले लिया है। फिर इसमें हम पानी डाल के इसको धुलेंगे। इसको साफ पानी से हमें दो तीन बार धुलना है, जिससे कि इसमें जो भी गंदगी है वो बाहर निकल जाए। इसको हमने धुल लिया है। धुलने के बाद पोहा को हम पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे, जिससे कि ये फूल जाए। इसमें पानी तो बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी तरफ एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेके एक कटोरी हमने मूंगफली के दाने ऐड करके फ्राई करेंगे। मीडियम गैस में इसी तरह से आप लगातार चलाते जाइए और इसको फ्राई कर लीजिए। मूंगफली के दाने यहाँ पर फ्राई हो चुके हैं। इसको एक बाउल में हम निकाल लेंगे। दूसरी तरफ पोहा हमारा अच्छे से देखिए फूल चुका है और वो भी खिला खिला यहाँ पर पोहा हमारा भींग के तैयार हुआ है। इसमें पानी तो बिल्कुल भी नहीं था। अब हाफ टेबल स्पून चीनी, हाफ टेबल स्पून इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक लेंगे, हाफ टेबल स्पून नहीं लेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक लीजिए। एक नींबू इसमें हम निचोड़ देंगे, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। फिर इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। पाँच मिनट के लिए इसको हम फिर से रख देंगे। दूसरी तरफ हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई फिर इसमें हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और यहाँ पर हाफ टेबल स्पून राई ऐड की है, जिसे सरसों बोलते हैं। तीन से चार करी पत्ता ऐड किए हैं। फिर जो हमने पोहा को फुला के रखा था, जिसमें सभी चीज़ें मिक्स की थी, उसको इसमें ऐड कर देंगे और इसी तरह से लगातार इसको चलाते रहेंगे। तो देखिए इसका कलर यहाँ पर हल्दी का कलर देखिए चेंज होने लगा है। अब इसमें हम हरी मिर्च ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। फिर इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमने जो मूंगफली के दाने फ्राई किए थे उनको भी इसी में ऐड कर लेंगे। इसमें और कोई भी चीज़ मत डालिए, सिर्फ इतनी ही चीज़ों से आप ये पोहा बना के तैयार करिए। तो यहाँ पर देखिए एकदम से खिला खिला पोहा बनके तैयार हो चुका है। इसी तरह से आप इसको एक दो बार चला के और यहाँ पर गैस कर दीजिए बंद। पोहा हमारा यहाँ बनके तैयार हो चुका है। देखिए बहुत ही कम चीज़ों में, सिर्फ यहाँ पर पोहा, मूंगफली के दाने और बस इन्हीं दो चीज़ों से हमने इसको बनाया है और एकदम से ये खिला खिला पोहा बनके तैयार हुआ है। बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं ऐड किए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।